Hey guys, welcome and welcome back to my channel. And आज हम Dangerous Romance के एपिसोड 7 के Romantic version के प्रिडिक्शन के बारे में बात करेंगे, जहां पर ट्रेलर के हिसाब से हम पहले ही देखते हैं Kanghan, Sailom, गुई और ऑटो के लिए बहुत सारे स्नैक्स लेकर आता है, क्योंकि वह लोग स्कूल के प्रोग्राम के लिए काम कर रहे हैं। पर इससे पहले Kanghan ने Sailom को अपना बॉयफ्रेंड बनाने का प्रपोजल दिया था, जिसको Sailom ने खुशी-खुशी एक्सेप्ट कर लिया था, क्योंकि Kanghan ने Sailom को ये एश्योर किया था कि वो Sailom से ही प्यार करता है, इसीलिए वो Sailom को अपने दोस्तों के साथ भी क्लिंगी होते हुए नहीं देख सकता है। तो आज के बाद से Sailom Kanghan के अलावा किसी और के करीब नहीं जा सकता। Kanghan की ऐसी बचपनी वाली डिमांड सुनकर Sailom को हंसी आ जाता है, पर Sailom खुशी-खुशी ये भी एक्सेप्ट कर लेता है, जिसके बाद दोनों एक दूसरे को कसकर हग करते हैं। तो यहाँ पर हमें Kanghan और Sailom का एक बहुत ही क्यूट बॉयफ्रेंड सीन देखने वाले हैं, जहाँ पर Sailom सभी के साथ बैठकर किसी टॉपिक पे डिस्कशन कर रहा था और Kanghan एक छोटे से पेपर में कुछ लिखकर उसको फोल्ड करके Sailom की तरफ थ्रो करता है और Sailom उसको पढ़ने के बाद Kanghan की तरफ अपनी आंखें रोल करके देखने लगता है और Sailom को ऐसा करता देखकर Kanghan मुस्कुराने लगता है। तो जैसे कि मैंने पहले ही कहा था कि ये Romantic version है, तो यहाँ पर हमें Kanghan और Sailom के बीच में बहुत सारी क्यूट और स्वीट कपल मोमेंट ही देखने वाले हैं, जिनमें हम बहुत सारी छोटे-छोटे किसिंग सीन भी देखने वाले हैं। तो ऐसे ही दोनों अपने प्यार को एंजॉय कर रहे थे कि Sailom और Kanghan की नज़दीकियाँ देखकर उनके दोस्तों को भी दोनों के बारे में डाउट होता है। तो दोनों को ही अपने दोस्तों को थोड़ा बहुत बताना पड़ता है और सभी ये सुनकर हैरान हो जाते हैं, पर Sailom के दोस्त Kanghan पर भरोसा करने को बिल्कुल भी तैयार नहीं होते, इसीलिए Sailom Kanghan को उसके दोस्तों को मनाने के लिए कहता है। इसीलिए Kanghan सभी के साथ बस से शॉपिंग करने जाता है, जहां पर फिर से दोनों का एक रोमांटिक सीन है, जिसमें Sailom और Kanghan बस में खड़े हुए थे। तो बस के ब्रेक की वजह से Sailom गिरने वाला था, तो Kanghan उसको कमर से पकड़ लेता है और दोनों एक दूसरे की आंखों में देखने लगते हैं। जिसके बाद Kanghan Sailom गए और ऑटो के साथ मार्केट पर शॉपिंग करता है, पर जैसे कि उसे इन सब चीज़ों की आदत नहीं है, इसीलिए Kanghan को चक्कर आ जाता है, जिसको देखकर सभी परेशान हो जाते हैं और सभी Kanghan को होश में लाने की कोशिश करते हैं। तो होश में आने के बाद Kanghan सभी को thank you कहने के लिए ट्रीट देना चाहता था और सभी को अपने साथ बार पर लेकर जाता है, जहां पर सभी के साथ मस्ती करने के बाद Kanghan Sailom के साथ डांस करना चाहता था, पर Sailom शायद मना कर देता है, जिस वजह से Kanghan Sailom को कमर में हाथ डालकर उसको अपनी तरफ खींचता है और Kanghan के ऐसे अचानक किए गए एक्शन से Sailom खुद को संभाल नहीं पाता और Kanghan के सीने से टकरा जाता है और दोनों एक बार फिर से एक दूसरे की आंखों में खो जाते हैं। तो इसके आगे क्या होने वाला है ये मुझे नहीं पता, इसलिए इस एपिसोड के preview में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और preview के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।